जिन्दगी की भाग दोड में सेहत का मिध्यान रखिए कहीं अचान ना हो कि पेट आगे निकल जाए और हम पिछे रजाए नमस्कार दोस्तों मैं मनी और स्वागत है आप सभी का हेल्थ मनी में दोस्तों आज की वीडियो को टॉपिक है अरहल की दाल अरहल की दाल के सेहन से हमें क्या-क्या फायदे मिलते हैं इस वीडियो के माधियम से आप बताने की कोशिश करूँगा पिपे वीडियो को पूरा देखे दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि अरहल की दाल खाने से कई फैदे होते हैं इसका सेवन करने से वजन कम करने में मदद मिलती है और हाई ब्रट प्रेसर को भी कंट्रोल किया जा सकता है अरहर दाल की तासिर गंब रहती है इस दाल में सोडियम, फाइवर, पोटेक्शियम, कार्वोहडराइड, मैगनेशियम, आइरन और केलसियम जैसे पौसकत्त होते हैं इस दाल को आप कभी भी अपनी डाइट में सामिल कर सकते हैं यदि आप वेजिटेरियन हैं तो इस दाल का सेवन करना आप के लिए और भी ज़्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि इस दाल में सारे पौसकत्त तो आपको मिल जाते हैं तो आएए दोस्तों विस्तार से जानते हैं अरहर की डाल के कुछ महत्पूर्ण फैदों के बारे में अरहर दाल के फैदे ब्लड पेसर को करे कंट्रोल जहां दोस्तों अगर आप अरहर की डाल का सेवन करते हैं तो आपको BP कंट्रोल करने में भी मदद दिलेगी इसलिए पोटेशियम की भरपोर मात्रा पाई जाती है जो हाई बलड प्रेसर को कम करने का काम करता है अगर कोई बेक्ती हाई बलड प्रेसर से बीट है तो उसे हिर्दे रोप का खतरा भी हो सकता है ऐसे में BP को कंट्रोल करने के लिए अरहर डाल का सेवन जरूर करना चाहिए अरहर की डाल के फैदे पाचन तंत्र को करे दरुस्त दोस्तों अरहर डाल आपके पाचन तंत्र को मजबूत बनाने का काम करती है क्योंकि इसमें उस मात्रा में फाइबर होता है जिससे भोजन को आसानी से पचा जा सकता है इस दाल का सेवन करने से गैस और अपच्च की सिकाद भी नहीं होती है ये दाल आपके सरीर को पुरे दिन चुस्त दुरुस्त बनात रखती है अरहर की दाल के फैदे गर्वती महिलाओं के लिए अरहर की दाल में खोलेक एसिड होता है जो प्रेग्मेंसी में माँ और बच्चे के बिकास के लिए बहुत फैदेमन मानी जाती है शिशु के बिकास में खोलेक एसिड मदद करता है अगर आप गर्वती महिलाओं हैं तो आप अरहर की दाल का सिवन जरूर करें ये आपके लिए काफ़े फैदेवन साबित हो सकती है अरहेट की दाल के फैदे वजन घटाने में मददगार दोस्तों अगर आप भी बढ़ते हुई वजन से परिशान हैं तो आप निराइट में अरहेट की दाल को जरूर सामिल करें क्योंकि अरहेट की दाल में फैबर और प्रोटीन भरपूर मातरा में पाय जाता है जो वजन को कंट्रोल करने में काफी मददगार शाबित होती है अरहेट की दाल के फैदे डापिटीश को करे कंट्रोल है जिहां दोस्तो डापिटीश मरीजों को साबोत अनाज और डाल खाने की सला दी जाती है अरहेट की दाल में एंटी अक्चिडेंट गुड़ पाया जाते हैं इतना ही नहीं दोस्तो ये कॉंप्लेक्स कागो हर्टेट का भी अच्छा सोर्स है जो डापिटीश लोगियों के लिए काफी फैदेमन साबित हो सकता है दोस्तो यदि आपको इस तरह की कोई भी परिशानी है तो आप अरहेट की दाल का सेवन जरूर करें जिया आपके लिए काफी फैदेमन साबित हो सकती है तो देखा दोस्तो अरहर की डाल के सेवन से हमें कितने सारे फैदे मिलते हैं अगर आप अरहर की डाल का सेवन नहीं करते हैं तो प्लीज आज से इसका सेवन शूरू करें और इन सारी बिमारियों से छुटका रापाएं तो दोस्तो कैसा लगाए वीडियो आप ने कमेंट के माध्यम से हमें कमेंट बॉक्स में लिकर जुरूर बजा है क्या दोस्तों ये वीडियो आपको आख़ी अच्छा लगा या लगता है ये वीडियो आपके साथ साथ आपके फ्रेंड्स या फैबली उमर को हेल्प कर सकता है तो प्लीज अपने वाट्स पर जाएं इस वीडियो का लिंक कम से कम साथ लोग को शेयर करें शेयर करने से क्या होगा साइद उनके जीवने कोई बदलाव आया या कोई खुशा ली और वो आपको धन्यवाद बोले इसके साथ साथ मेरा भी मसेचन लोगों तक पहुँच पाएगा दोस्तो अभी तक हमारे यूटीव चैन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज करें साथ में घंती वाला बटन जोड़ दबा दें ताकि जो वीडियो अन्यवाला है तो सबसे पहले आप मिल सके यदि इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक करें क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मिलते ही मोटिवेशन दूसरी वीडियो पर आने के लिए तो दोस्तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक साथ तब तक लिए धन्यवाद